हेलो बच्चों, गुड मॉर्निंग। मैं हूं राहुल और मैं आप सभी का अपने यूट्यूब चैनल Rkbiology पर स्वागत करता हूं। बच्चों, अगर आप हमें पहली बार देख रहे हैं तो प्लीज़ आप हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें, शेयर करें, लाइक करें। बच्चों, आज हम बात करेंगे NCERT class 11th syllabus के बारे में, जो NEET 2024 के लिए प्रिस्क्राइब किया गया है। अगर हम बात करें NEET 2025 के एग्ज़ाम के लिए तो हूबहू यही सिलेबस रहने वाला है। अगर कोई अपडेट नया आता है 2025 एग्ज़ाम के लिए तो उसे हम फ्यूचर में आपको बताएंगे, लेकिन उससे पहले आज हम जानते हैं NEET 2024 के लिए हमारे लिए क्या सिलेबस रखा गया है। तो बच्चों, अगर हम क्लास इलेवेंथ की बात करें तो पहले आपको पाँच यूनिट पढ़ने रहते थे, अभी भी आपको पाँच यूनिट पढ़ना है, लेकिन कुछ चैप्टर को जो है डिलीट कर दिया गया है। एनटीए के द्वारा जो सिलेबस बनाया गया है उसके द्वारा जो है क्लास इलेवन से भी क्लास ट्वेल्व से भी जो है बायोलॉजी से जो है कुछ चैप्टर को डिलीट कर दिया गया है। तो आज हम जानते हैं यूनिट फर्स्ट में हमको क्या-क्या पढ़ना है। तो सबसे पहले बच्चों जानिए यूनिट फर्स्ट का नाम क्या है, diversity in the living world. ये हमारा यूनिट फर्स्ट का नाम है और इसके अंतर्गत अंतर्गत बच्चों हमें चार चैप्टर पढ़ने होंगे। चैप्टर फर्स्ट हमारा क्या है, द लिविंग वर्ल्ड है। चैप्टर टू हमारा है बायोलॉजिकल क्लासिफिकेशन। चैप्टर थर्ड हमारा है प्लांट किंगडम और चैप्टर फोर्थ है बच्चों एनिमल किंगडम। तो यूनिट फर्स्ट के अंतर्गत हमें चारों के चारों चैप्टर पढ़ने होंगे। अब बात करते हैं बच्चों हम यूनिट सेकंड का। तो यूनिट सेकंड का नाम है बच्चों structural organisation in plant and animals. बच्चों इस यूनिट के अंतर्गत हमें केवल दो चैप्टर पढ़ने हैं। कौन-कौन? Chapter five morphology of flowering plant. Chapter six बच्चों जो है एनटीए के द्वारा 2024 एग्जामिनेशन के लिए डिलीट कर दिया गया। Means anatomy of flowering plant हमको नहीं पढ़ना है। और चैप्टर सेवन है स्ट्रक्चरल ऑर्गेनाइजेशन इन एनिमल, इस चैप्टर को हमको पढ़ना है। बच्चों यूनिट थर्ड जो है हमारा उसका नाम है सेल स्ट्रक्चर एंड फंक्शन। बच्चों इसके अंतर्गत हमें तीन चैप्टर पढ़ने हैं। Chapter number eight cell the unit of life, chapter number nine biomolecules, chapter number ten cell cycle and cell division. ये यूनिट थर्ड के अंतर्गत हमें तीनों चैप्टर बच्चों पढ़ने हैं।
यूनिट फोर्थ, बच्चों यूनिट फोर्थ का नाम है हमारा प्लांट फिजियोलॉजी। तो इसके अंतर्गत बच्चों यहाँ से एनटीए के द्वारा दो चैप्टर को डिलीट कर दिया गया है। कौन कौन? Chapter number 11 transport in plant, इसको डिलीट किया गया है। चैप्टर नंबर 12 मिनरल न्यूट्रिशंस, इसे हमें नहीं पढ़ना है। चैप्टर नंबर 13 है हमारा फोटोसिंथेसिस इन हायर प्लांट, इस चैप्टर को हमें पढ़ना है। चैप्टर नंबर 14 है रिस्पिरेशन इन प्लांट, इसे भी पढ़ना है। चैप्टर नंबर 15 है प्लांट ग्रोथ एंड डेवलपमेंट। तो बच्चों यूनिट 4 से हमको टोटल कितने चैप्टर, तीन चैप्टर पढ़ने हैं, 13, 14, 15। Photosynthesis in higher plant, respiration in plant, plant growth and development. और यहाँ से बच्चों दो चैप्टर डिलीट कर दिए गए हैं, transport in plant and mineral nutrition, ये चैप्टर हमको यहाँ पर नहीं पढ़ने हैं। अब बच्चों हम बात करते हैं यूनिट फिफ्थ की, फाइव की ह्यूमन फिजियोलॉजी। बच्चों इसके अंतर्गत जो चैप्टर नंबर 16 है, 16 है, डाइजेशन एंड एब्जॉर्प्शन, इस चैप्टर को एनटीए के द्वारा डिलीट कर दिया गया है, तो इसे हमें नहीं पढ़ना है। यहाँ पे हमें तो chapter number 17 breathing and exchange of gases पढ़ना है। Chapter number 18 body fluids and circulation पढ़ना है। Chapter number 19 excretory product and their elimination पढ़ना है। Chapter number 20 locomotion and movement को भी पढ़ना है। Chapter number 21 neural control and coordination को पढ़ना है। Chapter number 22 chemical coordination and integration पढ़ना है। तो बच्चों टोटल अगर हम बात करें क्लास इलेवेंथ में 22 22 चैप्टर दिए गए हैं और एनटीए के द्वारा जो है NEET EXAM 2024 के लिए चार चैप्टर को डिलीट किया गया है। अर्थात हमें यहाँ पे जो है क्लास इलेवेंथ में टोटल 18 चैप्टर पढ़ने होंगे 2024 के लिए। तो यही दशा जो है हमारा 2025 के लिए रहने वाला है। अगर कोई भी नया अपडेट होता है, कोई बदलाव होता है, तो उसको हम आपको फ्यूचर में जो है अपडेट करेंगे। तो टोटल अब हमें 22 चैप्टर से 18 चैप्टर जो है क्लास इलेवेंथ में पढ़ना होगा।